हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज है 15 जनवरी 2023 और हमारा जो फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम होने वाला है, वो है 22 जनवरी 2023 को। तो फ्रेंड्स कुछ ही दिन हमारे शेष रह चुके हैं फॉरेस्ट गार्ड के एग्ज़ाम के लिए। तो इससे पहले की वीडियो में मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि ये जो previous year question paper है Ukpsc का, इसमें से आपके काफ़ी क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। तो उसमें आपको मैंने डेढ़ सौ में से केवल सौ ही प्रश्न सॉल्व करवाए थे। तो आज है बाकी बचे हुए 50 प्रश्नों के सॉल्यूशन। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू कर लेते हैं 101 प्रश्न से। तो लास्ट क्वेश्चन तो हमने पढ़ा था कि गणतंत्र दिवस पर समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे तो उस वक्त ये 2016 का question paper है प्रीवियस ईयर। तो उस वक्त तो थे अबू धाबी के युवराज, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 101 है, बथुक्कम किस राज्य का पर्व है? बथुक्कम है तेलंगाना राज्य का त्योहार। क्वेश्चन नंबर 102 है, एस अगेंस्ट ऑड्स आत्मकथा है। तो फ्रेंड्स ये है आत्मकथा सानिया मिर्जा की। क्वेश्चन नंबर 103 है, वर्ष 2014 में किसे प्राच्य भाषा क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है? क्लासिकल लैंग्वेज है उड़िया। क्वेश्चन नंबर 104 है, किस वर्ष भारत ने प्रतिष्ठित जी ट्वेंटी फोरम की अध्यक्षता की? राइट आंसर इसका है 2018 में। क्वेश्चन नंबर 105 है, ब्रिक्स शब्द की रचना करने वाले ब्रिटेन के विद्वान जिम ओ नील निम्नलिखित में से किस विषय से संबंधित हैं? तो फ्रेंड्स ब्रिक्स से इस question paper में लगभग तीन से चार क्वेश्चन बने हैं। तो ब्रिक्स जो है इस question paper में काफी बार आया हुआ है। तो फ्रेंड्स आगे देख लेते हैं, इसका जो राइट आंसर है वो है अर्थशास्त्र से ये संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर 106 है, किस भारतीय वैज्ञानिक को न केवल नोबेल पुरस्कार अपितु भारत रत्न भी प्राप्त करा है? तो ये है doctor C V Raman. Question number 107 है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस वर्ष न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया था? राइट आंसर इसका है 1993। क्वेश्चन नंबर 108 है, मगध में नंद वंश का संस्थापक कौन था? राइट आंसर इसका है महापद्मानंद। क्वेश्चन नंबर 109 है, यूनानी लेखक जस्टिन द्वारा किसे सेंड्रोकोट्स कहा गया था? राइट आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य को। क्वेश्चन नंबर 1110 है, निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान पूर्व मध्यकाल में शिक्षा का केंद्र नहीं था? राइट आंसर है Takshashila. Question number 111 है, न्याय दर्शन के संस्थान थे। राइट आंसर है Gautam. Question number 112 है, घोड़े के नाल के आकार की मेहराब सर्वप्रथम प्रयोग में लाई गई थी किसके द्वारा? अलाई दरवाजे में। क्वेश्चन नंबर 113 है, निम्नलिखित में कौन से सूफी संत महबूब ए इलाही के नाम से जाने जाते हैं? राइट आंसर है Sheikh Nizamuddin Auliya. Question number 114 है, सुल्तान जिसने भू राजस्व बढ़ाकर उपज का 50% कर दिया वह था।
राइट आंसर इसका है Alauddin Khilji. Question number one one five है, निम्नलिखित इमारतों में से कौन सी इमारत शान फतेहपुर कहलाती है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर इसका होगा Jama Masjid. Question number one one six है, तबकात ए अकबरी किसने लिखी थी? राइट आंसर तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा निजामुद्दीन अहमद ने। क्वेश्चन नंबर 117 है, किस सिख गुरु के द्वारा सिखों का खालसा में रूपांतरण किया गया? राइट आंसर इसका है Guru Gobind Singh. Question number 118 है, निम्नलिखित में कौन नीला जल योजना ब्लू वाटर नीति से संबंधित है? राइट आंसर है D Almeida. Question number 119 है, उस फ्रांसीसी सेनापति का नाम बताइए जो 1760 के वार्निवास युद्ध में पराजित हुआ। राइट आंसर इसका है count Lally. Question number 120 है, ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम ने भारत में व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त किया? राइट आंसर इसका होगा 1813 का charter act. Question number 121 है, दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत किसे माना जाता है? राइट आंसर है option A sir Arthur Cotton. Question number 122 है, वैदिक देवमंडल में निम्नलिखित में से कौन सा देवता युद्ध का देवता माना जाता है? राइट आंसर है इंद्र देवता। क्वेश्चन नंबर 123 है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? राइट आंसर इसका है Lord Canning. Question number 124 है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना हुई थी 1928 में। क्वेश्चन नंबर 125 है, निम्नलिखित में से कौन काकोरी कांड से संबंधित नहीं था? राइट आंसर इसका है सूर्य सेन। क्वेश्चन नंबर 126 है, निम्नलिखित में से कौन उत्तराखंड की प्राचीन प्रजाति नहीं है? तो नहीं कौन सी है? खासी। क्वेश्चन नंबर 127 है, खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था। राइट आंसर है अठारह सौ चार में। क्वेश्चन नंबर 128 है, 1946 में पर्वतीय क्षेत्र के लिए अलग प्रशासनिक भाग बनाने की मांग किसने की थी? राइट आंसर है बद्रीदत्त पांडे ने। क्वेश्चन नंबर 129 है, सिंगौली की संधि हुई थी, ये हुई थी 1815 में अंग्रेजों और गोरखा के मध्य में। क्वेश्चन नंबर 130 है, चमोली के रैणी गाँव में किसके नेतृत्व में वन कटाई के विरोध में आंदोलन चलाया गया? राइट आंसर है गौरा देवी के चिपको आंदोलन में। क्वेश्चन नंबर 131 है, परमार वंश का संस्थापक कौन था? राइट आंसर है कनकपाल जो है परमार वंश के संस्थापक थे। क्वेश्चन नंबर 132 है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन वलित पर्वत नहीं है? प्राचीन वलित पर्वत नहीं है एंडीज पर्वत। क्वेश्चन नंबर 133 है, निम्नलिखित में से कौन एक मूल स्थल रूप है? तो देखिए मूल स्थल रूप पूछा है तो ज्वालामुखी शंकु राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 134 है, सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है, यह होता है लहरों से। क्वेश्चन नंबर 135 है, वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? क्षोभ मंडल। क्वेश्चन नंबर 136 है, पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि है लगभग चालीस हज़ार kilometre. Question number one thirty seven है, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं में से कौन सी प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? राइट आंसर इसका है कनारी। क्वेश्चन नंबर 138 में पूछा है, साप्टा दक्षिण एशियाई वरीयता व्यापार समझौता का गठन किस वर्ष हुआ था? राइट आंसर है 1993 में। क्वेश्चन नंबर 139 में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है? राइट आंसर है मानक समय। क्वेश्चन नंबर 140 है, जेम्स एंड्रयू रैमजे भारत के किस गवर्नर जनरल का वास्तविक नाम था? राइट आंसर है लॉर्ड डलहौजी का। क्वेश्चन नंबर 141 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गलत युग्म है? तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो बी और सी, बी और डी दोनों ही ऑप्शन क्या है, गलत है। देवरिया ताल रुद्रप्रयाग में है और बासुकी ताल टिहरी गढ़वाल में है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 142, खतलिंग ग्लेशियर कहाँ स्थित है? खतलिंग ग्लेशियर स्थित है टिहरी गढ़वाल जिले में। क्वेश्चन नंबर 143 में पूछा है, पूर्वी धौलीगंगा की सहायक नदी कौन सी है? राइट आंसर है आ, अच्छा, पूर्वी धौलीगंगा सहायक नदी किसकी है? काली नदी की। क्वेश्चन नंबर 144 है, उत्तराखंड राज्य के किस राष्ट्रीय पार्क को वर्ष 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के अंतर्गत शामिल किया गया था? राइट आंसर है राजाजी राष्ट्रीय पार्क, जिसका मुख्यालय देहरादून में है। क्वेश्चन नंबर 145 है, कलियासोड़ भूस्खलन क्षेत्र उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? राइट आंसर इसका है श्रीनगर और रुद्रप्रयाग के मध्य में। क्वेश्चन नंबर 146 है, उत्तराखंड में किस वन्यजीव विहार समूह की स्थिति पश्चिमी से पूर्व की ओर सही है? तो फ्रेंड्स, उत्तराखंड के अगर आप मैप में देखते हो तो आपसे पश्चिम से पूर्व पूछा है, तो यहाँ से इधर को बढ़ने पर कॉर्बेट पार्क कौन से पड़ते हैं? तो देखिए केदारनाथ, नंदा देवी, बिनसर, अस्कोट, ठीक है, इस तरह से ये क्रम बनेगा। क्वेश्चन नंबर 147 है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित करना है। इसकी जो बाकी मैचिंग्स हैं वो आगे। तो देखिए पहले तो देख लीजिए आप, जो बारी दोआब है इसका मैच कहाँ से होगा? रावी तथा ब्यास के मध्य। लेकिन जो बिस्ट दोआब है उसका मैच होना है ब्यास और सतलज के मध्य में से। तो देखिए यहाँ पर लिखा है ब्यास तथा सतलज के मध्य में। अब है रचना दोआब। रचना दोआब कहाँ से मैच करेंगे? ये देखिए जो हमने पहले पेज में देखा रावी तथा चिनाब, तो रावी तथा चिनाब के मध्य में, ठीक है। अब है लास्ट चाज दोआब। चाज दोआब है चिनाब तथा झेलम के मध्य में। तो इस तरह से जो आ, सारा जो कोड बनेगा वो बनेगा थ्री टू वन फोर, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 148 है, निम्नलिखित में से कौन जैव विविधता का एक संवेदनशील स्थान माना जाता है? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है और यह पटवारी लेखपाल के एग्जाम में भी आया था। उसमें भी सेम यही पूछा गया था कि जो जैव विविधता का क्षेत्र है वह कौन सा क्षेत्र है जो जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है। तो राइट आंसर उसका था पश्चिमी घाट और इसका भी राइट आंसर ही है पश्चिमी घाट, और यही चारों ऑप्शन उसमें दिए गए थे। तो आप देख लीजिए इन 50 क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन आपको दिख गया जो पटवारी लेखपाल के एग्जाम में आया था। तो देखिए 50 क्वेश्चन में से ही मिल जाते हैं हमको कि यूकेपीएससी जो कि रिपीट करते रहता है। तो इस तरह से आपको यूकेपीएससी के previous year question paper देखने हैं ताकि आपको हेल्प मिल सके आगे के लिए। क्वेश्चन नंबर 149 है, कोपेन के जल वर्गीकरण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरी बंगाल सहित उत्तर पूर्वी भारत का उपयुक्त वर्णन है? राइट आंसर इसका है शुष्क सर्दी सहित अर्ध उपोष्ण जलवायु सी डब्ल्यू जी। अब है लास्ट क्वेश्चन, बादल परिणाम है। तो फ्रेंड्स बादल जो बनते हैं वो किसके द्वारा बनते हैं? संघनन के द्वारा। तो ये आपका साइंस का एक क्वेश्चन था बेसिक। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि आप लोगों ने कमेंट किया था कि हंड्रेड से आगे जो बाकी फिफ्टी क्वेश्चंस हैं उसको भी मैं करवा दूँ। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।